Garmi_में_AC_वाली_बहू_पर_लट्टू_हुई_सास। आओ आओ बहू, स्वागत है तुम दोनों का। एक मिनट माँ जी, भैया उसे अंदर ले आइए।
साक्षी की बात सुन बाहर खड़े दो आदमी एक बड़ा सा बॉक्स लेकर अंदर आते हैं।
साक्षी बहू, इस बॉक्स के अंदर क्या है? माँ जी, इसके अंदर AC है। गर्मी का मौसम है ना, इसलिए मैं दहेज में AC लेकर आई हूँ। क्या AC? अरे तूने तो मेरे मन की बात कर दी। मैं चाहती थी कि मेरी होने वाली बहुएं AC लेकर आए। कितनी समझदार है मेरी बहू। महक बहू, तू भी AC लेकर आई है ना? माँ जी, आप तो जानती हैं कि मेरे मायके वालों ने कितनी मुश्किलों से मेरी शादी की है, वो AC कहाँ से देते? इसका मतलब तू खाली हाथ आई है? तेरे माँ बाप शर्म नहीं आई खाली हाथ बेटी को भेजते हुए?
इतना कहकर रेखा अपनी अमीर बहू साक्षी को उसके कमरे में ले जाती है। वो बेचारी महक अपने सास की बातें सुनकर रोने लगती है।
बहू, तेरे कमरे में घुसते ही ऐसा लगता है कि मानो मनाली में आ गए हों। माँ जी, मेरा जूस पीने का बहुत मन कर रहा है। बस इतनी सी बात, मैं अभी अपनी बहू के लिए जूस मंगवाती हूँ।
महक गर्मी में किचन में पसीना बहाते हुए बर्तन धो रही थी। सास की आवाज सुन महक अपनी सास के पास जाती है।
जा, जाकर मेरी साक्षी बहू के लिए जूस बनाकर ले आ। माँ जी, अभी मैं बर्तन धो रही थी और अभी बहुत सारे काम करना भी रह गए हैं। जितना बोला है उतना कर, समझीन। कहा ना जूस बनाकर ला मेरी बहू के लिए।
रेखा की बात सुन महक किचन में जाती है और साक्षी के लिए जूस बनाकर लेकर आती है। दोनों सास बहू AC की ठंडी हवा के सामने बैठकर गर्मी में AC के मजे ले रहे होते हैं। वहीं बेचारी महक दिन भर गर्मी में पसीना बहाते हुए घर के सारे काम करती है।
आह, क्या हुआ बहू, तू ठीक तो है ना? कुछ दिनों से सर बहुत दर्द कर रहा है। इतनी सी बात, मैं अपनी बहू के पैर दबा देती हूँ।
रेखा साक्षी के पैर दबाने लगती है कि तभी वहां अनुज, मयंक और साक्षी आ जाते हैं। रेखा को साक्षी के पैर दबाता देख सभी लोग हैरान होते हैं। साक्षी, तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी सास से अपने पैर दबाते हुए?
शर्म की कौन सी बात है, और वैसे भी मेरी बहू दहेज में AC लाई है, ऐसे तो अपनी AC वाली बहू के लिए क्या मैं इतना भी नहीं कर सकती?
24 घंटे सास बहू AC वाले कमरे में बैठकर आराम करती, खाती पीती और हिलने का नाम भी नहीं लेती, जिसके चलते घर की सारी जिम्मेदारी बेचारी महक पर आ गई थी।
बीते सरक सरक के देखो ये लेजी लम्हे, चलते खिसक खिसक के ये लेजी लम्हे, धड़कने हैं तेरी सी, सांसें हैं गहरी सी, ये लेजी लेजी लम्हे।
दोनों सास बहू AC की ठंडी हवा में लेटे लेटे गाना गा रही थीं। वहीं बेचारी महक पसीने में किचन में खाना बनाती है। तभी अचानक तेल के छींटे पड़ने से महक का हाथ जल जाता है।
आह, मेरा हाथ बहुत जलन हो रही है।
गर्मी की वजह से महक के हाथ में और जलन होने लगती है, जिसके चलते महक जल्दी से भागते हुए साक्षी के AC वाले कमरे में जाती है।
तू यहाँ क्या कर रही है?
साक्षी, खाना बनाते हुए मेरा हाथ जल गया, गर्मी की वजह से बहुत जलन हो रही है। थोड़ी देर तुम्हारे AC वाले कमरे में बैठ जाऊंगी तो जलन कम होगी। अगर इतना ही AC में रहने का शौक है तो अपने माँ बाप से कहकर मंगवा ले, समझी?
रेखा साक्षी महक को कमरे से बाहर निकाल देती है। गर्मी की वजह से महक के हाथ की जलन बढ़ने लगती है, लेकिन किसी को भी उसके दर्द का जरा सा भी एहसास नहीं होता। साक्षी के AC लाने पर अब रेखा इस कदर लट्टू हो चुकी थी कि उसे तो घर में बाकी किसी चीज का होश ही नहीं रहा था।
माँ जी, मुझे तो यही वाली ड्रेस लेनी है, लेकिन ये तो पूरे चालीस हजार की है। मेरी बहू के लिए तो मैं चालीस हजार क्या चालीस लाख रुपए भी खर्च कर दूं।
रेखा अपने AC वाली बहू के लिए मॉल से ढेर सारी शॉपिंग करती है, वहीं अपनी गरीब बहू को एक सूट तक नहीं दिलाती। जहां रेखा एक तरफ अपनी अमीर बहू के लिए उसकी मनपसंद की खाने की चीजें बनाती, वहीं अपनी गरीब बहू को एक गिलास पानी के लिए भी नहीं पूछती।
और बता रेखा, तेरी तो दोनों बहुएं तेरा अच्छे से ख्याल रखती होंगी। कहाँ शीला, छोटी बहू तो एक नंबर की निकम्मी है, कुछ भी काम नहीं करती है, लेकिन मेरी बड़ी बहू लाखों में एक है, हीरा है मेरी बहू।
जिस बहू ने आज तक रेखा को एक गिलास पानी भी नहीं दिया था, रेखा उसकी इतनी तारीफ कर रही थी। वही जो दिन रात उसकी सेवा करती थी, रेखा उसी की बुराई करती है। ये सब सुनकर महक को बुरा तो लगता है, लेकिन इन सब के बावजूद भी महक अपनी सास की सेवा करना नहीं छोड़ती।
माँ जी, ये लीजिए आपकी दवाई, चार बज गए हैं और आपने अभी तक अपनी दवाई नहीं ली। ज्यादा फिक्र जताने की कोई जरूरत नहीं है, मैं जानती हूँ तू ये सब क्यों कर रही है, अब जा यहाँ से।
महक अपनी सास को दवाई देकर जाने लगती है, तभी महक साक्षी को उसके कमरे में गाना गाते हुए देखते हैं।
सास की सास बनूंगी मैं, सास करेगी मेरी सेवा। कितनी स्मार्ट बहू हूं ना मैं। आजकल की सारी बहुओं को तो मुझसे ट्रेनिंग लेनी चाहिए, कैसे अपनी सास को अपने इशारों पर नचाएं। तुम्हें शर्म नहीं आती? माँ जी तुम्हें इतना प्यार करती हैं, तुम्हारा इतना ख्याल रखती हैं और तुम हो कि उनके प्यार का नाजायज फायदा उठा रही हो। ओ ओ ओ ओ ओ, तो तुम अब मुझे सिखाओगी कि क्या सही है और क्या गलत? भूल मत, इस घर में किसकी चलती है। दो मिनट नहीं लगेंगे तुझे इस घर से निकालने में।
साक्षी की बात सुन महक कुछ नहीं कहती और वहां से चली जाती है और ऐसे ही दिन गुजरने लगते हैं और अब पूरी तरह से रेखा साक्षी के जाल में फंस चुकी थी।
माँ जी जाइए, मेरे और मेरी फ्रेंड्स के लिए कुछ अच्छा सा स्नैक्स बनाकर लेकर आई, और हाँ मेरी साड़ी भी आयन करके रख देना। ठीक है बहू।
इतना कहकर रेखा वहां से चली जाती है। ये सब देख साक्षी की सहेली रागिनी को काफी हैरानी होती है।
साक्षी, ये सब क्या था? दुनिया की सारी सास अपनी बहुओं से काम करवाती है, पर तू है कि अपनी सास से काम करवा रही है। ये सब सिर्फ मेरे AC का कमाल है। मैं जानबूझकर AC लेकर आई थी। मैं जानती थी कि मेरी सास एक नंबर की लालची औरत है, AC को देखते ही तो वो लट्टू हो जाएगी और फिर मैं उसे अपने इशारों पर नचाऊंगी। वैसे इस AC के बीच तूने वो काम किया जो तुझे करना था। वैसे भी अब मेरी सास पूरी तरह से मेरे काबू में आ चुकी है, तो मेरे लिए अब ये काम बहुत आसान है।
माँ जी, आपको पता है मेरी एक सहेली ने ही बड़ी चालाकी से अपनी सास की सारी प्रॉपर्टी अपने नाम करवा दी और अपने सास को धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया। मुझे तो लगता है ये महक भी कुछ ऐसा ही करेगी। लगता तो मुझे भी है बहू, उसके चाल चलन मुझे भी ठीक नहीं लगते, लेकिन मैं उसकी बातों में नहीं आऊंगी। माँ जी आप बहुत भोली हो, कहीं बेहोशी या नींद की हालत में उसने आपका अंगूठा पेपर्स पर लगवा लिया तो? नहीं बहू, मैं ऐसा नहीं करूंगी। एक काम करती हूँ, मैं सारी प्रॉपर्टी तेरे नाम कर देती हूँ। तू समझदार है, तू ऐसा नहीं होने देगी। वैसे माँ जी अगर आप इतना कह रही हो तो ठीक है, मैं प्रॉपर्टी के पेपर्स बनवा लेती हूँ।
साक्षी दो दिन बाद प्रॉपर्टी के पेपर बनवा कर लाती है और रेखा से उस पर साइन करवाकर सारी प्रॉपर्टी अपने नाम करवा लेती है।
जब तक तू मेरे साथ में है मुझे कभी कोई परेशानी नहीं होने देगी। मैं बहुत थक गई हूँ, अब तेरे कमरे में जाकर मस्त AC की ठंडी हवा में सोऊंगी। ए बुढ़िया, तुझे शर्म नहीं आती? जब देखो अपनी बहू के कमरे में पड़ी रहती है। आज के बाद मेरे कमरे में आने की कोशिश भी मत करना। ये तू मुझसे किस तरह से बातें कर रही है? तेरी तबीयत तो ठीक है ना? मेरी तबीयत तो ठीक है, लेकिन अब तेरी तबीयत खराब करने का वक्त आ गया है। रोज रोज ये अच्छी बहू होने का नाटक अब मैं और नहीं कर सकती। ये सब सिर्फ मैंने इसलिए किया ताकि मैं सारी प्रॉपर्टी अपने नाम करवा सकूं, जो मैं करवा चुकी हूँ। तो अब जल्दी से और निकल मेरे घर से।
इतना कहकर साक्षी रेखा को घर से बाहर निकालने लगती है कि तभी वहां महक आ जाती है।
साक्षी, तुम माँ जी को उनके घर से बाहर नहीं निकाल सकती हो। ये इसका नहीं, मेरा घर है। अच्छा, तो एक बार जरा उस प्रॉपर्टी के पेपर को ध्यान से पढ़कर देखती, तो कहीं वो नकली पेपर तो नहीं?
साक्षी जैसे उस प्रॉपर्टी के पेपर को पढ़कर देखती है तो वो सारे के सारे प्रॉपर्टी के पेपर नकली होते हैं।
क्यों उड़ गए ना होश? उस दिन मैंने तुम्हारी और तुम्हारी सहेली की सारी बातें सुन ली थी और मैं तुम्हारे सारे प्लान के बारे में जान गई थी। तुम लेकर तो असली पेपर आई थी, लेकिन मैंने उन्हें इन नकली पेपर से बदल दिया। महक, मुझे माफ कर दे, तूने मेरा इतना ख्याल रखा, मेरी इज्जत की, और आज तेरी वजह से ही हमारी जायदाद बच पाई। जिस बहू को मैंने हमेशा ठुकराया वो बहू तो मेरी हीरा निकली, और जिससे मैंने हमेशा प्यार किया वो तो कोयले से भी गई गुजरी निकली। अब तो इस घर में और नहीं रह सकती। मैं जल्दी ही तेरा और अनुज का तलाक करवा दूंगी। नहीं माँ जी, आप ऐसा नहीं कर सकती। अगर हमारा तलाक हो गया तो ये समाज मुझे जीने नहीं देगा।
अपनी सास की बात सुन और साक्षी की हालत को देखते हुए महक को उस पर तरस आ जाता है।
किसी की करनी की माँ जी, उसकी इतनी बड़ी सजा मत दीजिए, इसे माफ कर दीजिए। महक, मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया, मैं दोबारा ऐसा नहीं करूंगी, मुझे माफ कर दीजिए।
साक्षी की आंखों में पश्चाताप के आंसू देख महक और रेखा उसे माफ कर देती हैं, जिसकी मदद से साक्षी एक आज्ञाकारी बहू बनती है और महक के साथ सारे घर की जिम्मेदारियों को अच्छे से निभाती है। वहीं अब रेखा के सिर से भी AC का भूत पूरी तरह से उतर जाता है।